नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Dev gk tricks में। तो दोस्तों, हम लोग यहाँ पर डेली की तरह हिंदी का फुल टेस्ट लगाएंगे, जहाँ पर आपके 50 प्रश्न होते हैं। लेकिन आज इस वीडियो में प्रश्नों की संख्या आपकी 30 है। थोड़ा सा तबीयत सही ना होने की वजह से ज़्यादा यहाँ पर आपके प्रश्न होते तो ज़्यादा ही दिक्कत हो जाती, इस कारण से आपको यहाँ पर डेली की वजह से हमने यहाँ पर 30 प्रश्न आपको यहाँ पर सॉल्व करा देंगे। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर पहला क्वेश्चन कि इनमें से कौन सा वाक्य अशुद्ध है। यहाँ पर क्या पूछा है आपसे, अशुद्ध है। तो देखते हैं, पहला पॉइंट कह रहा है हर एक खिलाड़ी मैदान में पहुँच गए। तो देखो, जब हर शब्द लग जाता है तो एक को लगाने की ज़रूरत नहीं होती है। इस प्रकार से पहला ही क्वेश्चन आपका यहाँ पर गलत है, ठीक है। तो दूसरा देख लेते हैं, कहीं ऐसा तो नहीं दूसरा भी गलती हो। बी नंबर आपसे कह रहा है सड़क पर बहुत भीड़ है, सही है। तीसरा है अध्ययन के लिए अच्छी पुस्तकें आवश्यक हैं, ये भी सही है। साहित्य और संस्कृत का गहरा संबंध है, आपका ये भी सही है। अर्थात गलत क्या हुआ, ऑप्शन आपका यहाँ पर ए आपका गलत है। कभी भी हर के साथ आपका एक लगाने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि हर का मतलब होता है प्रत्येक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। क्वेश्चन आपका दूसरा पूछा है यहाँ पर कि सुगन, सुसंगत शब्द प्रयोग में कौन सा वाक्य सर्वाधिक उपयुक्त है। अर्थात जो आपका सुसंगत शब्द का प्रयोग किया गया है तो इसका प्रयोग जो हुआ है इस वाक्य में सर्वाधिक उपयुक्त आपका क्या है। तो यहाँ पर हम लोग कह सकते हैं, कह रहे हैं आपसे दुष्ट को सजा मिलनी चाहिए, क्या ऐसा होना चाहिए? देखो सुसंगत मतलब यहाँ पर जो यूज किया जाता है आपके अपराधी, अर्थात सुसंगत को जो सर्वाधिक उपयुक्त तो आपका प्रयोग किया है वो आपके बी नंबर, अपराधी को सजा मिलनी चाहिए। यहाँ पर सुसंगत का अर्थ आपके अपराधी से हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन आपका यहाँ पर बी सही हो जाएगा, अपराधी को सजा मिलनी चाहिए, यही वाक्य आपके यहाँ पर शुद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यहाँ पर कह रहा है तीसरा कि शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। शुद्ध वाक्य का चयन करना है, यहाँ पर देखना है कौन सा है। गुरु जी आ रहा है, कभी भी सम्मानी शब्द में ऐसा शब्द नहीं बोलते हैं। गुरु जी या गुरु आ रहा है तो ये भी नहीं है। देखो गुरु यहाँ पर है, तीनों में गुरु गुरु दिया है, जी नहीं लगा है, तो कभी भी सम्मानी शब्द में आपको पता है कि जी लगाना चाहिए। तो यहाँ पर जो डी आपका सही है, गुरु जी आ रहे हैं, ऑप्शन आपका डी सही हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यहाँ पर कह रहा है कि शब्दानुक्रम में सही वाक्य, शब्दानुक्रम में सही वाक्य आपका कौन सा है। यहाँ पर आपका जो सही वाक्य है वो आपका कौन सा है, देखते हैं। कह रहा आपसे वह गरीब आदमी था, वह गरीब आदमी था।
दूसरा आपसे कह रहा है वह आदमी गरीब था, तो याद रखिए आदमी गरीब होता है, गरीब आदमी नहीं, क्या होता है, वह आदमी गरीब था, इस प्रकार से राइट करेंगे। अर्थात जो शब्द आपके गरीब और आदमी दिया है तो यहाँ पर जो शब्द पहले आएगा आदमी आएगा फिर गरीब, क्योंकि आदमी तो गरीब होता है, गरीब आदमी थोड़ा होता है, आदमी गरीब होता है। ऑप्शन आपका बी यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। क्वेश्चन आपका यहाँ पर दिया है पाँचवा नंबर कि वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध वाक्य है। वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध वाक्य आपका है, यहाँ पर आपका अनुषांगिक लिखा है और सही किस प्रकार से लिखा जाता है अनुषांगिक, तो अनुषंगिक लिखा जाता है, याद रखिए अनुषंगिक। जो ऑप्शन आपका जो दिया है डी नंबर अनुषांगिक, वो भी कैसा बड़ा आ हो जाएगा आनुषंगिक। ठीक है, सी नंबर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे सिक्स नंबर कि वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द बताइए। यहाँ पर आपका जो परीक्षा लिखी जाती है वो किस प्रकार से सही लिखा जाता है, तो परीक्षा आपकी जो राइट हो जाएगी वो हो जाएगी ऑप्शन आपका यहाँ पर डी सही हो जाएगा, परीक्षा इस प्रकार से लिखते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यहाँ पर कह रहा है कि वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। यहाँ पर अनुग्रहित है और अनुग्रहित किस प्रकार से सही लिखा जाता है, अनुग्रहित। कई प्रकार के टेस्ट हमने आपको सॉल्व कराया है और आपको डेली के देखा जाए कहीं ना कहीं ऐसे प्रश्न मिल रहे हैं और जो अनुग्रहित है वो राइट आपका यहाँ पर बी हो जाएगा, अनुग्रहित। ठीक है, ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द बताइए। वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द आपका यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, देख लीजिए। तो यहाँ पर आपका जो दिया है नरक, और नरक जो सही लिखा है वो आपका पहला ही सही है, क्योंकि बहुत लोग बोलते हैं नरक है ना, तो नरक नहीं होता, नरक होता है। ऑप्शन आपका ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। यहाँ पर आपका जो शुद्ध शब्द है वो आपका कौन है, तो टिप्पणी किस प्रकार से लिखते हैं, देख लीजिए। क्वेश्चन आपके बार बार रिपीट हो रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि आप इनको खिलवाड़ लेंगे, खिलवाड़ में ले लें। ये क्वेश्चन ऐसे हैं कि हमेशा पूछे जाते हैं। ठीक है, हमने बताया कि चार दिन से आपसे समय मांगा है और इन चार दिनों में लगभग आपके जितने भी क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं वैसे आपके रिवीजन ला रहे हैं। और इसके बाद आपकी फिर से यहाँ पर अच्छी सी सीरीज फिर जैसे हम लोग पहले पढ़ रहे थे वैसे आपको यहाँ मिलेंगे। तो यहाँ पर वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द जो आपका ये कह सकते हैं शुद्ध शब्द का जो चयन करना है वो आपका हो जाएगा ऑप्शन आपका डी। टिप्पणी किस प्रकार से, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, टिप्पणी डी की तरह लिखते हैं। ठीक है, जो आपका डी दिया है। नेक्स्ट करा से पतियुक्त स्त्री को एक शब्द में कहते हैं, अर्थात जो पतियुक्त पत्नी स्त्री होती है, पतियुक्त जो स्त्री होती है उसे क्या कहते हैं भाई, तो क्या उसे बोलते हैं, उसे बोलते हैं सधवा। ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर सी हो जाएगा, सधवा, मतलब इसे हम लोग बोलते हैं कि जिसका पति जीवित हो उसे है। ठीक है, सी नंबर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे झगड़ा लगाने वाला मनुष्य एक शब्द में कहा जाता है, तो झगड़ा लगाने वाला जो मनुष्य होता है उन्हें पता है आपको नारद जी थे। कौन थे?
नारद जी, ऑप्शन आपका यहाँ पर डी हो जाएगा नारद। ये क्या करते थे? झगड़ा लगाते थे, ठीक है। अन्य तीनों में यहाँ पर हमने कह सकते हैं। और घर का भेद बताने वाले को विभीषण कहते हैं, ठीक है, विभीषण कहते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन आपका यहाँ पर अगला दिया है, महर महल के भीतरी भाग को किस से जानते हैं, क्या अर्थात किस तरह से जानते हैं? जो महल का भीतरी भाग होता है उसे क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं उसे? उसे बोलते हैं अंतःपुर। ऑप्शन आपका सी हो जाएगा अंतःपुर। नेक्स्ट कर आपसे, इनमें कौन सा शब्द तद्भव है? तद्भव आपसे पूछा है। यहाँ पर आपका जो तद्भव लिखा है वो आपका कौन है? ऑप्शन राइट आपका डी, भंवरा। हमने बताया था कि भंवरा का जो तत्सम होता है आपका भ्रमर होता है, ठीक है। नेक्स्ट कर आपसे यहाँ पर चौदहवां नंबर, मुद्री शब्द का तत्सम बताइए। मुद्री का तत्सम, और मुद्री का जो तत्सम होता है भाई क्या होता है? मुद्रिका होता है। ऑप्शन आपका जो डी दिया है वो बिल्कुल राइट है, मुद्री का तत्सम मुद्रिका होता है। नेक्स्ट कर आपसे, दीठ का तत्सम रूप बताइए। दीठ का तत्सम रूप, और दीठ का तत्सम रूप हो जाएगा यहाँ पर दृष्ट, द्र, ये जो आपका जो डी दिया है दृष्टि, ठीक है, दीठ का हो जाएगा दृष्टि, ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे, कौन सा शब्द तत्सम है? कौन सा शब्द तत्सम है? तो यहाँ पर देखिए जो आपका सुश्रुवा है, कौन सा, जो आपका ए नंबर आपका दिया है सुश्रुवा, ये आपका है कैसा? तत्सम शब्द है, ठीक है, सुश्रुवा आपका है तत्सम शब्द है, अदर आपके यहाँ पर तद्भव है। नेक्स्ट कर आपसे, श्रृंगार शब्द का तत्सम है। श्रृंगार शब्द का तत्सम, तो श्रृंगार का तत्सम आपका श्रृंगार होता है, और जो श्रृंगार है वो आपका इस प्रकार से राइट है, ठीक है। यहाँ पर बहुत ही बच्चों के क्वेश्चन आते हैं, सर रिपीट क्वेश्चन आ रहे हैं, कुछ नए क्वेश्चन लाइए। तो देखो हम सुबह मॉर्निंग में लगभग 10 या 11 बजे के बीच में आपको पत्र लेखन संबंधी वीडियो आपको दिया है। इसके पहले हमने कई प्रकार के टेस्ट आपको कराए हैं, हिंदी साहित्य का भी मॉर्निंग में करा रहे हैं। तो आप लोग मॉर्निंग में भी लगभग साढ़े दस और ग्यारह बजे के बीच आपका वीडियो आता है। वहाँ पर आपकी हिंदी के कुछ टॉपिक जैसे आपको समस्याएँ होती हैं, आप बोलते हैं कि सर हमको अलंकार नहीं आते, छंद नहीं आते, या हिंदी साहित्य नहीं मिलता, पत्र लेखन नहीं मिलता ये पढ़ने को, तो आप सुबह मॉर्निंग में 10 या 11 बजे के बीच आप पढ़ लिया करिए, ठीक है ना। तो वहाँ पर आपको करते हैं। तो या को नए क्वेश्चन वहाँ पर करा ही रहे हैं, लेकिन यहाँ पर आपके थोड़े दो चार दिन का और सीरीज ये बची है, बस दो तीन सेट और लगा लीजिए, इसके बाद आपकी वही सीरीज आ जाएगी, ताकि आपको पता तो चल पाए कि जो पढ़ते हैं वो उनमें हम लोग कितना कमांड कर पाते हैं। तो मीठा शब्द में जो आपका मीठा अमरूद में जो मीठा है वो विशेषण किस कोटि का है, हमने विशेषण का भी वीडियो आपको बनाया था। तो यहाँ पर मीठा जो विशेषण है वो आपका हो जाएगा गुणवाचक विशेषण, ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा, गुणवाचक विशेषण है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर कह सकते हैं कि यह अमरूद कैसा है, मीठा है ना, तो ये उसकी गुणवत्ता की चर्चा कर रहा है। नेक्स्ट कर आपसे यहाँ पर उन्नीस नंबर, तुम कहाँ पढ़ते हो में किस कोटि का विशेषण प्रयुक्त हुआ है? तुम कहाँ पढ़ते हो, तो देखो ये प्रश्नवाचक है ना, ये देखो लगा है प्रश्नवाचक, थोड़ा सा पीडीएफ थोड़ी दिक्कत कर रही है, थोड़ा सा टेक्निकल प्रॉब्लम होने की वजह से सारा दिन अपसेट रहे, इसलिए शायद सर दर्द भी किया, इसलिए हमने यहाँ पर तीस प्रश्न लेके आए थे, ठीक है। यहाँ पर आपका जो प्रश्नवाचक है ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट कर आपसे कि लोभी किस विधि से निर्मित विशेषण है? लोभी किस विधि से निर्मित विशेषण है? तो लोभी कह सकते हैं लोभ शब्द से निर्मित विशेषण है। लोभ, लोभ जो है वो आपका बना है लोभी, अर्थात जो आपका लोभी किस विधि से निर्मित है, तो ये जो आपका निर्मित है वो आपका है संज्ञा विधि से, ठीक है। संज्ञा, देखो लोभी को हम लोग यहाँ पर कह सकते हैं लोभी, और एक होता है लोभ होता है, लोभ यहाँ पर कह सकते हैं संज्ञा से आपका निर्मित हुआ है, ठीक है। तो इस प्रकार से ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर ए हो जाएगा, ये आपका यहाँ से हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट कर आपसे, इनमें से कौन सा युग्म विशेषण नहीं है? विशेषण नहीं है, युग्म की बात कर रहे हैं अर्थात जोड़ा। तो यहाँ पर आपका जो दिख रहा होगा छोटा बड़ा हरा पीला दो तीन राम लक्ष्मण, तो देखो राम लक्ष्मण यहाँ पर विशेष विशेषण का कोई काम इनका नहीं है, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यहाँ पर कह रहा है बाईसवां नंबर कि इनमें से संख्यावाचक विशेषण कौन सा है? संख्यावाची विशेषण आपका यहाँ पर कौन है? तो बाईस का ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा सात। हमने आपको बताया था कि सात आठ नौ ये जो होते हैं आपके संख्यावाची होते हैं, ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे, उत्कर्ष शब्द का विलोम शब्द है। उत्कर्ष शब्द का विलोम, और उत्कर्ष का विलोम होता है क्या? अपकर्ष होता है। ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा, अपकर्ष हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे, अंतर्मुखी का विलोम शब्द बताइए। अंतर्मुखी, और अंतर्मुखी का हो जाएगा बहिर्मुखी। ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा। देखो लगभग हमने बताया कि जो क्वेश्चन रिपीटेड हैं इसका मतलब ये नहीं कि आप लोग यहाँ पर हर बार की कम ही कम नंबर लाएंगे, ज़्यादा लाएंगे, ठीक है। तो अतिवृष्टि का विलोम क्या हो जाएगा? अतिवृष्टि का विलोम आपका हो जाएगा अनावृष्टि। तो ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, अनावृष्टि हो जाएगा, ठीक है। अतिवृष्टि का हो जाएगा अनावृष्टि हो जाएगा, ठीक है। और अल्पवृष्टि की अगर बात करें तो आपका लघुवृष्टि हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यहाँ पर कह रहा है संयोग, संयोग का विलोम क्या होता है भाई? तो संयोग का विलोम आपका वियोग होता है, आप सबको हमने बताया है संयोग का विलोम वियोग होता है। नेक्स्ट करें आपसे, राजा शब्द का विलोम शब्द है। राजा शब्द का विलोम, तो राजा का विलोम आपका रंक हो जाएगा, ठीक है। राजा का विलोम रंक हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे, आकाश शब्द का विलोम बताइए। आकाश शब्द का विलोम, तो आकाश का विलोम आपका हो जाएगा पाताल। ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा? पाताल हो जाएगा। और यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि उनतीस नंबर है, सगुण शब्द का विलोम बताइए। सगुण शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? तो सगुण का होता है निर्गुण। क्या होता है? निर्गुण। ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा, निर्गुण। और यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन आपका दिया है, अपशगुन का विलोम बताइए। अपशकुन का विलोम आपको बताना है। देखो आज की वीडियो में लगभग सभी क्वेश्चन आपके बिल्कुल रिपीटेड थे, पिछले वीडियो में मिलते आ रहे हैं। करीब हमने यहाँ पर पाँच दिन से जो सीरीज लाई है लाए हैं तो वही आपके क्वेश्चन आए हैं। तो आज की वीडियो में अगर आपके अट्ठाईस जो पुराने बच्चे हैं, अट्ठाईस, उनतीस और किसी किसी बच्चे के तीस भी आना चाहिए, जो पुराने बच्चे हैं जो हमसे जुड़े हैं चार मंथ से, ठीक है।
लेकिन जो नए बच्चे हैं अगर उनके 25 आ रहे हैं तो उनकी तैयारी ज़बरदस्त है। हाँ, और जो पुराने हैं अगर उनके 28 के नीचे आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप लोग कमज़ोर हैं, एग्जाम में बैठने के लिए तैयार नहीं हैं। आप तैयार हो जाइए, जाग जाइए, ठीक है ना। तो देखो अभी तक हमने जो भी पढ़ाया है थोड़ा रिपीटेड क्वेश्चन आपके हुए करते थे, अब थोड़ा सा नए लाने का कोई प्रयास करेंगे। और सुबह मॉर्निंग में लगभग 11 बजे के करीब, साढ़े दस ग्यारह बजे के बीच आपको हिंदी का टेस्ट वहाँ भी होता है, जो कि हिंदी साहित्य का हो सकता है, पत्र लेखन का हो सकता है, ये मतलब होता है, ठीक है। तो उसको सुबह वाला जो समय है हमने आपको बताया दिया, वहाँ पर भी देख लिया करिए, ताकि उधर आपके नए क्वेश्चन मिल जाते हैं और इधर आपके रिपीटेड क्वेश्चन मिल जाते हैं। लगभग पूरी तरीके से हिंदी को हम यहाँ पर कंप्लीट कराने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो आज की वीडियो में सिर्फ हमने यहाँ पर तीस प्रश्नों का टेस्ट लगाए हैं, जो कि पहली बार ऐसा हुआ जहाँ पर हम लोग तीस प्रश्नों का टेस्ट लगाए, नहीं तो पूरे पूरे पचास, पैंतालीस, साठ तक लगाते रहे, ठीक है फ्रेंड्स। तो हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो में। अगर आप नए हैं तो चैनल से जुड़ सकते हैं और बनी हुई प्लेलिस्ट से सभी वीडियो देख सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।